हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज के वीडियो में बात करेंगे कि वन डे के बच्चा के सीबीसी रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। सीबीसी क्या होता है? सीबीसी का मतलब होता है कंप्लीट ब्लड सेल काउंट। जो कंप्लीट ब्लड सेल काउंट होता है, जो सीबीसी का मतलब होता है। इसका सारा डिटेल्स जानेंगे, इसमें क्या होता है, जॉन्डिस का जो जांच होती है, जिसको हम पीलिया भी बोलते हैं, कैसे रहता है, इसका कितना पॉइंट होने पर जॉन्डिस रहता है, तो उस सारे बात करेंगे, सारा इस वीडियो में बात करेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेंगे इन्वेस्टिगेशन है, जो यहाँ पे इसमें देख लेंगे इन्वेस्टिगेशन में सबसे पहले देख लेंगे हीमोग्लोबिन, जो नंबर वन पर हीमोग्लोबिन है। हीमोग्लोबिन है, इसका अगर बात करें तो ये है इस लड़का में जो वन डे का बच्चा का जांच है, ये अठारह पॉइंट फाइव है और वही नॉर्मल वैल्यू इसका होता है जो बारह से लेकर सोलह तक होता है, जो यहाँ पे नॉर्मल वैल्यू होता है, जो लगभग थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, हल्का बढ़ा हुआ है, नॉर्मली मान सकते हैं इसको। उसके बाद हो गया कि आरबीसी है। आरबीसी के बारे में बात करें तो आरबीसी है इस लड़का को जो फाइव पॉइंट टू सिक्स है, जो आरबीसी है, इसका जो नॉर्मल रेंज होना चाहिए जो चार से आठ के बीच होना चाहिए, चार से आठ के बीच में होना चाहिए, तो ये भी ठीक है। बच्चा का जो आरबीसी काउंट है ये भी ठीक है। उसके बाद प्लेटलेट काउंट के बारे में बात करें, जो प्लेटलेट के बारे में आप जानते हो कि डेढ़ लाख से लेकर पाँच लाख के बीच में होना चाहिए जो प्लेटलेट्स होता है। तो इस बच्चा में जो प्लेटलेट्स का है ये है वन पॉइंट थ्री नाइन, जो थोड़ा कम है, जो इस बच्चा का जो प्लेटलेट है जो थोड़ा बहुत कम है। उसके बाद बात करें total W B C count, जो यहाँ पे है सोलह पॉइंट फाइव जीरो जीरो, और ये होना चाहिए आपको पाँच हज़ार से लेकर ग्यारह हज़ार तक। तो ये भी बच्चा को अगर माने तो ठीक ही रेंज में है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। इस सारी चीज़ में सीबीसी रिपोर्ट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रहा है। उसके बाद है कि, कि W B C, W differential count whole blood जो देख लेंगे, इसमें देखेंगे न्यूट्रोफि न्यूट्रोफिल्स है जो बावन परसेंट है और ये पचपन से लेकर पैंसठ परसेंट के बीच में होना चाहिए, तो ये भी थोड़ा कम है। उसके बाद हो गया कि लेम्फोसाइटिस है, लेम्फोसाइटिस जो इकतालीस परसेंट है, जो आपको पच्चीस से पैंतीस परसेंट के बीच में ही होना चाहिए, ये बढ़ा हुआ है। तो ये सारा, ये सब थोड़ा कॉमन होता है, जो इतना इस सब सारा है जो कॉमन होता है, कुछ जिसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे रहता है उसे ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है पेशेंट को या बच्चा को। उसके बाद जान लेंगे कि जॉन्डिस की जांच कैसे होती है, कैसे पता करें कि इसमें बच्चा को जॉन्डिस हुआ है या नहीं हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले चलिए देखते हैं। इसका जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, जॉन्डिस के लिए अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सेरम बिलीरुबिन जो आप देख सकते हैं, ये काउंट से आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे जो टोटल दिया गया है, टोटल जिसमें फाइव पॉइंट सेवन नाइन है, जो आपको बस एक ही होना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। अगर ये बढ़ा हुआ है तो आप समझ जाइए कि बच्चा को जॉन्डिस है। या फिर डायरेक्ट देख लेंगे, जो डायरेक्ट है, डायरेक्ट भी इसका बढ़ा हुआ है, जो ज़ीरो पॉइंट नाइन टू है, जो इसका बढ़ा हुआ है, ये भी बच्चा को बढ़ा हुआ है। तो इसमें क्या होता है कि ये बच्चा को जॉन्डिस ऑलरेडी हो चुका है, मगर जॉन्डिस है फिर उतना ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, मीडियम कैटेगरी में इसको नॉर्मल कैटेगरी में ही मान सकते हैं इस जॉन्डिस को। इनडायरेक्ट देख लेंगे, इनडायरेक्ट है जो फोर पॉइंट एट वन है, ये भी बढ़ा हुआ है, जो लड़का का ये भी बढ़ा हुआ है। तो इस तरह से आप जॉन्डिस का पता लगा सकते हैं कि लड़का को जॉन्डिस है कि नहीं है। यहाँ से ये सारा देखकर आप जॉन्डिस के बारे में आप पता लगा सकते हैं, जो यहाँ पे देख सकते हैं। अगर सेरुबिलीरुबिन है जो बढ़ा रहेगा तो उससे क्या होता है कि आपको देखिए यहाँ पे एक पॉइंट से अगर बढ़ा रहा है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो एक पॉइंट से भी अगर बढ़ा हुआ हो तो आप समझ जाइए कि बच्चा का जॉन्डिस का लक्षण, जो पीलिया बोलते हैं, उसका लक्षण आ गया है। तो चलिए, कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।